ओम गण गणपते नमहा स्री गुरुदे वदत नमस्कर मित्रो प्रॉफिट 666 चानल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे आज इस वीडियो में मैं आपको ओम रीम नमहा इस चमतकारी मंत्र को सिद्ध करने के गुप्त तरीके के बारे में बताने चारे ही हूँ ओम रीम नमहा इस चमतकारी और महा शक्तिशाली महा मंत्र को सिद्ध करने के एक बहुती असरदार ग्रहन काल में किये जाने वाले मंत्र साधना के बारे में आज इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दे रही हूँ अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भुलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करे इस अद्बुत सर्व मनो कामना पूर्थी मंत्र को सिध्ध करने से साधक अपने मन में बसी हर इच्छा मनो कामना और मनूरत के पूर्थी कर सकता है और किसी भी मनो वांचित काम या कारियम में मन चाही सफलता प्राप्त कर सकता है अब मैं आपको पहले ओम रीम नमहा इस बीज मंत्र का अर्थ पताऊंगी ओम यह ब्रह्मान्द की ध्वनी है और रीम यह माया या भुवनेश्वरी देवी का रहस्य मई बीज मंत्र है यह मन्त्र प्रचंड उर्जा उत्पन्न करता है जिससे सबकुछ संभव करने की क्षमता है अब मैं आपको इस मंत्र को किस तरीके से सिद्ध करना है वह आसान तरीके के बारे में बताने जा रही हूँ इस चमतकारी मंत्र साधना को किसी भी पूर्ण या अन्शिक, चंद्र या सूर्य ग्रहन के काल में सिद्ध किया जा सकता है साधक ने इस मंत्र को भोज पत्र पर या सफेद रंग के कागच के टुकडे पर अश्ट गंध, रक्त चंदन, कुमकुम या केसर की स्याही से एक नुकिले लकडि के टुकडे से लिखना है उसके बाद उस बोज पत्र या सफेद रंग के कागच पर लिखे हुए मंत्र के सामने धूप अगरबत्ती और दिया प्रज्वलित करके हाच चोड़कर भक्ती और पूरे श्रद्धा के साथ पुजा करनी है और फिर शान्त चित्त से ओम रीम नमहा इस मंत्र का एक हजार बार जाप करना है मंत्र जाप की गिंती करने के लिए आप रुद्राक्ष या अन्य किसी भी प्रकार की जाप माला का इस्तमाल कर सकते हो या काउंटिंग काउंटर का भी इस्तमाल कर सकते हो मंत्र जाप पुरा होने के बाद उस मंत्र लिखिद भूज पत्र या सफेद रंग के कागच को पूचा घर में रखना है ओम रीम नमहा मंत्र सिद्ध होने के बाद उसका इस्तमाल किस तरीके से करना है अब मैं वह बताने जा रही हूँ इस मंत्र का प्रयोग करने का तरीका बहुत ही सरल और आसान है साधक को किसी भी महत्वपुर्ण काम या कारिय या मुलाकात को जाने के पहले या किसी भी नए काम के लिए जाने के पहले इस मंत्र का सिर्फ 15 बार जाप करना है लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि इस मंत्र का इस्तमाल बार-बार मामूली कामों या कारियों के लिए मत करना या क्या होता है यह देखने के लिए भी इस मंत्र का प्रयोद मत करना मैं आपको फिर से बता रही हूँ यह ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली मंत्रों में से एक मंत्र है जो प्रचंड साथविक उर्जा निर्मान करके साधक को सीधे ब्रह्मांड के शक्ति से जोड़ देता है इसलिए इस मंत्र साधना को भक्ती और शर्धा के साथ करे इस वीडियो के हिंदी आर्टिकल की लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अगर आपको हमारे चैनल प्रसंद आ गया हो तो कुर्पया सिस्क्राइब करना मत भुलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे